हेलो दोस्तों, मैं गौरव आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल कोडन बायोलॉजी में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं कोडन बायोलॉजी। अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं, पुराने मित्र हैं, तो आपको पता होगा कि हमने सिंपल मैथमेटिक्स और General Ability का क्वेश्चंस सॉल्व कर लिए हैं, सॉल्यूशन और Mole Concept हमने कंप्लीट कर लिया है। आज हम लोग बात करेंगे Enzymology का और हमने कवर किया है जीन कॉन्सेप्ट और इनहेरिटेंस का। हमारे सेशन बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में नो डाउट सेशन में हमने जीन इनहेरिटेंस का बात किया है। तो आज हम लोग कम्प्लीटली पढ़ने वाले हैं Enzymology से हर साल क्वेश्चन आते हैं, हमने एनालिसिस में देखा है। एक शॉर्ट ओवरव्यू लेंगे Enzyme का कि Enzyme क्या है। मैक्सिमम केसेस में हम लोग जानते हैं कि Enzyme प्रोटीनस होते हैं, लेकिन ये not all enzymes are protein. कुछ आरएनए मॉलिक्यूल्स भी होते हैं जैसे कि राइबोजाइम जो Enzyme है लेकिन प्रोटीन नहीं है। जो भी लिविंग प्रोसीड्यूर है, फंक्शन है, वो बेस्ड होते हैं रिएक्शन पे और रिएक्शन को एक्सेलरेट करता है कैटलिस्ट, और कैटलिस्ट जो है बायो कैटलिस्ट वो Enzyme है। अभी तक कोई भी लाइफ फॉर्म बिना Enzyme के नहीं पाया गया है। वो movement, circulation, reproduction, respiration, energy conversion या माइक्रोमोलिक्यूल सिंथेटिस, कोई भी फंक्शन हो वो बायो कैटलिस्ट ही एक्सेलरेट करता है। तो क्या है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन Enzyme का? ये दो तरह से रिएक्ट करते हैं। ये reaction rate को इंक्रीज कर देता है और एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज कर देता है। ये काम करता है एनर्जी सबस्ट्रेट इंटरेक्शन के थ्रू। ये दो तरह से इंटरेक्ट करते हैं, लॉक एंड की मॉडल से और इंड्यूस्ड फिट मॉडल से। ये हमने पढ़ा है और हम बेहतर जानते हैं। एक नज़र डालते हैं एपो Enzyme पे। एपो Enzyme में जब कोफैक्टर मिक्स होता है तो ये होता है holo enzyme. Apo enzyme inactive होता है और होलो Enzyme एक्टिव होता है। तो आइए समझते हैं Enzyme kinetics को। Enzyme kinetics में बात करते हैं, एक केस लेते हैं जिसमें Enzyme के बिना रिएक्शन हो रहा है। तो मान लेते हैं कि ये है Enzyme के बिना, तो इसमें एक्टिवेशन एनर्जी इतना लगता है और इसके बाद एक्टिवेट होने के बाद ये इतना एनर्जी रिलीज करता है। और अगर यही बात करेंगे हम लोग Enzyme के थ्रू, तो इसमें Enzyme एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है और ये ईजिली एक्सेलरेट हो जाता है। सवाल यह है कि क्या Enzyme के इन्वॉल्वमेंट से नेट एनर्जी रिलीज जो होता है, फ्री एनर्जी, क्या उसमें चेंजेस आते हैं? इसका आंसर है नहीं। नेट फ्री एनर्जी जो रिलीज होता है उसमें चेंजेस नहीं आता, वो उससे फ्री होता है, सिर्फ एक्टिवेशन एनर्जी चेंज हो जाता है। विदाउट Enzyme ये हाई होते हैं और विथ Enzyme ये लो होते हैं। Enzyme लोअर से रिएक्शन एक्टिवेशन एनर्जी।
फिगर से अगर इसको समझेंगे तो नीचे देखते हैं कि यहाँ पर ये एक्टिवेशन एनर्जी इतना है और ऊपर में अगर जाएंगे तो एक्टिवेशन एनर्जी इतना, ये ज़्यादा है। ये विदाउट Enzyme है यहाँ से यहाँ तक और ये विथ Enzyme है यहाँ से यहाँ तक। अंतर सिर्फ इतना है कि एक्टिवेशन एनर्जी को लो कर दिया। जो नेट एनर्जी रिलीज है वो जितना विदाउट Enzyme है उतना ही विथ Enzyme भी है, इसमें कोई चेंज नहीं है। ग्राफ से समझते हैं, ये विदाउट Enzyme रिएक्शन है, ये ऐसे कैरी होता है, और ये विथ Enzyme रेड कलर का रिएक्शन है जो ऐसे कैरी होता है। तो डेल्टा जी हमेशा अनअफेक्टेड रहता है। यहाँ भी इतना था और यहाँ भी इतना है, सिर्फ अंतर इतना है कि एक्टिवेशन एनर्जी यहाँ ज़्यादा था, यहाँ कम है। जब सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन को इंक्रीज करेंगे तो ये रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देगा। कहाँ तक इंक्रीज कर देगा? एक लेवल तक। अगर Enzyme कंसंट्रेशन कांस्टेंट है तो यहाँ से एक्टिविटी अगर शुरू होगी तो जैसे इसमें सबस्ट्रेट हम लोग ऐड करते जाएंगे Enzyme एक्टिविटी बढ़ते जाएगी। कब तक बढ़ते जाएगी? जब तक कि कंप्लीट Enzyme सबस्ट्रेट से रिएक्ट ना करने लगे। एक खास बिंदु पर आके वो सेचुरेट हो जाएगा। जब कंप्लीट Enzyme कंप्लीट सबस्ट्रेट से बाइंड कर जाएगा, कोई भी फ्री Enzyme नहीं बचेगा। तो ऐसे स्थिति को हम लोग कहते हैं maximum activity of enzyme. Rate of reaction जो है यहाँ वेलोसिटी है, एक ऐसा पॉइंट जहां पर इसका एक्टिविटी मैक्सिमम होता है वहां भी मैक्स वो कहलाता है। तो इस ग्राफ से समझते हैं कि ये इनिशियल वेलोसिटी है, इसको इनिशियल reaction rate कहते हैं, जो मोल पर लीटर पर सेकंड होता है। जहां पर Enzyme सेचुरेट हो जाता है इसको हम लोग कहते हैं भी मैक्स, मैक्सिमम वेलोसिटी। इसमें एक और टर्म आता है के एम। के एम को हम लोग देखेंगे आगे, थोड़ी सा हम लोग बात कर लेते हैं। के एम एक ऐसा सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन होता है जहां पर मैक्सिमम वेलोसिटी हाफ हो जाता है, यानी V max by half velocity पे जो कंसंट्रेशन होते हैं वो के एम कहलाते हैं। मतलब के एम का वैल्यू क्या है? के एम क्या है? एक सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन है जहां भी मैक्स हाफ हो। Concentration at one half of the maximal velocity, यही के एम है। के एम चेंज हो सकता है डिफरेंट रेट कांस्टेंट पे, या कौन सा स्टेप सबसे ज्यादा स्लोएस्ट है जिसको हम लोग रेट लिमिटिंग स्टेप कहते हैं। ये भी मैक्स है, ये भी मैक्स बाय हाफ, यहाँ जो कंसंट्रेशन होता है यही आपका के एम कंसंट्रेशन है। ये एक सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन है जहाँ भी मैक्स हाफ हो जाता है। Enzyme plus substrate K one होगा, ये बनेगा Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, ये फिर ब्रेक होगा Enzyme प्लस प्रोडक्ट में। ये रिवर्सिबल रिएक्शन होता है। Enzyme सबस्ट्रेट से Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स भी बनता है और Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स से Enzyme प्लस सबस्ट्रेट भी बनता है। तो इसको हम लोग कहते हैं के माइनस वन। जब Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स टूट कर Enzyme प्रोडक्ट बनाता है तो ये के टू इसका कांस्टेंट होता है और ये होता है रेट डिटरमाइनिंग स्टेप।
Rate determining step. K two rate determining step है, इसलिए के वन जो होगा वो फार फार बेटर होगा के टू से, ज़्यादा फास्ट होगा। इस स्थिति में के एम बराबर हम लोग लिखते हैं K minus one by K one. ये डिसोसिएशन कांस्टेंट है। इस रिलेशन को हम लोग कहते हैं dissociation constant for E S complex, और इसका यूज किया जाता है Enzyme सबस्ट्रेट के अफिनिटी मेजरमेंट के लिए। ये आइडेंटिकल होते हैं के डी के, डिसोसिएशन कांस्टेंट के। हो सकता है कि K two far far bigger हो के माइनस वन से, या हो सकता है कि के टू इक्वल टू हो के माइनस वन के। इस कंडीशन में K one remain complex and can not be use to measure the substrate affinity. ऐसे कंडीशन में एफिनिटी मेजर के लिए यूज नहीं किए जाते हैं। बहुत सारे सबस्ट्रेट के लिए कैरेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं कि वो किस तरह के Enzyme को यूज करते हैं। ये यूजफुल है कंपेयरिंग में कि एक ही तरह का Enzyme अगर डिफरेंट टिश्यू या डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में होते हैं तो उसके लिए केएम का इस्तेमाल कर सकते हैं। It is also useful for the rate limiting enzyme in many of the biochemical metabolic pathway that determines the amount of product and overall regulation of given pathway. Chemically Km comparison are useful for evaluating the effect mutation have no protein function for some inherited genetic disorder. Km के बाद एक और टर्म आता है के कैट। के कैट एक कांस्टेंट है जिसको हम लोग कहते हैं टर्नओवर नंबर। ये वैसे Enzyme के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं जिसमें मल्टीपल कैटालाइटिक स्टेप होते हैं और multiple possible rate limiting steps होते हैं। अगर इसको मैकेलिस मेंटन इक्वेशन में फिट करना चाहें तो V max is equal to, अगर मान लेते हैं के कैट ई टोटल, तब भी इक्वल टू हो जाएगा के कैट ई टोटल। यहाँ वी मैक्स के जगह पर इसको रखेंगे और ये सब्स्टिट्यूशन हमें मिलेगा। K cat actually turnover number है। इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं टर्नओवर नंबर को डिटरमाइन करने के लिए। सिंपल इस फॉर्मूले को आप याद रखेंगे ताकि क्वेश्चंस बना सकें। आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस पे। एक क्वेश्चन है 2016 का डीबीटी में आया हुआ 14 नंबर क्वेश्चन है कि calculate the turnover number per second for enzyme if K M is 0.001, Vmax is 10 micromole per second and E0 is 0.001 micromole. तो सिंपल सा फार्मूला जो है उसको यूज करेंगे कि V max is equal to K cat E total, यहीं से हमारा निकल जाएगा। तो सिंपली उस फार्मूला को यूज करेंगे कि V max is equal to K cat into E naught. हमें कैलकुलेट करना है के कैट, तो ई नॉट को इस तरफ लेते आएंगे तो के कैट इज इक्वल टू हो जाएगा V max by E naught. K cat ही आपका टर्नओवर नंबर है।
वी मैक्स कितना दिया हुआ है आपका 10 माइक्रोमोल पर सेकेंड और ई नॉट दिया हुआ है आपका 0.001 micromole. Micromole micromole cancel, ये अगर यहाँ से हटाएंगे तो टेन पावर थ्री हो जाएगा। तो सिंपल ये आ गया one into ten power four per second. ये ऑप्शन है ऑप्शन ए करेक्ट आंसर। कुछ enzymes ऐसे हैं जो Enzyme सबस्ट्रेट बाइंड करते हैं, Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और फिर Enzyme प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स बनाते हैं और फिर जाके Enzyme प्लस प्रोडक्ट देते हैं। तो इस केस में रेट डिटरमाइनिंग फैक्टर जो होते हैं वो के थ्री वर्क करता है as a rate limiting step. अब हम लोग बात करते हैं मैकलिस मेंटेन इक्वेशन का। ये एक एजम्पशन पे बनाई गई है। एजम्पशन ये है कि कंसंट्रेशन जो होता है सबस्ट्रेट का much greater than the enzyme concentration, क्योंकि वी मैक्स हम तभी ले जा सकते हैं जब Enzyme कंसंट्रेशन से ज़्यादा हो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, ताकि कंप्लीट Enzyme कंप्लीट सबस्ट्रेट से बाइंड कर सके। अगर सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होगा Enzyme कंसंट्रेशन से, तो ऐसी स्थिति में इनिशियल कि इंटरमीडिएट कॉम्प्लेक्स का जो कंसंट्रेशन होता है वो बहुत कम होता है और इस कंडीशन को कहते हैं स्टडी स्टेट कंडीशन और इसी को हम लोग कहते हैं स्टडी स्टेट काइनेटिक्स। और इस कंडीशन में ईएस फॉर्मेशन का रेट जो होता है वो इक्वल होता है ईएस ब्रेकडाउन के रेट के। अब हम लोग इक्वेशन को देख लेते हैं कि लाइन इक्वेशन इसका क्या है। तो माइकलिस मेंटेन का जो इक्वेशन है वो V naught is equal to V max substrate concentration, ये कंसंट्रेशन है, और K M plus substrate concentration. अगर आप इसको इन्वर्ट करेंगे तो आप पाएंगे one by V is equal to K M plus S and V max S. अगर आप इसको रीअरेंज करेंगे और फिर आप इसको सेपरेट करेंगे तो आपको मिलेगा, तो हमें मिलेगा Lineweaver Burk plot, y is equal to M x plus B. आप लाइन वीवर प्लॉट को इस्तेमाल करके अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड सबस्ट्रेट से और फिर इसको सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा फिर से y is equal to m x plus b, जो होगा आपका वुल्फहेंस प्लॉट। आपने इसमें सबस्ट्रेट से मल्टीप्लाई किया तो आपको मिला वुल्फहेंस प्लॉट। अगर लाइन वीवर प्लॉट में अगर आप we not V max से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको सॉल्व करने पर मिलेगा एडिबल हॉप्स्टी प्लॉट। ये सभी डेरिवेशंस हैं, लाइन इक्वेशंस हैं Enzyme kinetics का। इसको हम लोग डबल रेसिप्रोकल प्लॉट भी कहते हैं।
ये माइनस के एम है, ये वन बाय वी मैक्स है और ये जो स्लोप है ये दर्शाता है के एम बाय वी मैक्स को। अब हम लोग बात करते हैं Enzyme इनहिबिटर का। इनहिबिटर क्या है? एक ऐसा मॉलिक्यूल जो जो मिमिक करता है पार्टिकुलर Enzyme का और सबस्ट्रेट से बाइंड कर जाता है। इसके तीन मोड हैं, एक रिवर्सिबल कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर, दूसरा नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर और तीसरा अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिटर। इनहिबिटर कांस्टेंट को हम लोग के आई से डिनोट करते हैं और ये बताता है कि वो कितना पोटेंट है, कोई इनहिबिटर कितना पोटेंट है। इसका वैल्यू जितना कम होता है उसकी बाइंडिंग और इफेक्टिवनेस उतना ही हाई होता है। अगर इनहिबिटर की बात करेंगे तो यहाँ Enzyme है तो ये हो सकता है कि इनहिबिटर से बाइंड कर जाए, हो सकता है ये सबस्ट्रेट से बाइंड कर जाए। इस कांस्टेंट को कहेंगे के ई एस, इस कांस्टेंट को कहेंगे के ई आई, या, या हो सकता है कि Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स इनहिबिटर से बाइंड कर जाए और ई एस आई बना दे। इसमें से ई एस आई जो है इसको माना जाता है कि ये इनएक्टिव होता है, ये एक्टिव होते हैं। ये सभी जो के ई एस, के ई आई और के ई एस आई ये डिसोसिएशन कांस्टेंट है। अभी हम लोग देखा ये Enzyme है, ये सबस्ट्रेट से बाइंड करेगा, ये बनाएगा ई एस, इसको हम लोग कहते हैं के ई एस। अगर ये इनहिबिटर से बाइंड करेगा तो ये बनाएगा ई आई, इसको हम लोग कहेंगे के ई आई। और अगर ये ई एस तो ये बनाएगा ई एस आई, इसको हम लोग कहेंगे के ई एस आई, इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट। और अगर ये ई एस बनेगा तो ये इसको तोड़ेगा ई प्लस पी में, इसको हम लोग कहेंगे के टू। तो E S is equal to हो जाएगा E S by K E S. E I is equal to हो जाएगा concentration of enzyme concentration of inhibitor by dissociation constant E I. E S I का कंसंट्रेशन अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा concentration of E S concentration of I by dissociation constant की ए एस आई। ई एस का वैल्यू हम लोग जानते हैं, ये होता है concentration of E concentration of S by K E S. तो इसको अगर बैठाएंगे concentration of E concentration of S और ये कंसंट्रेशन ऑफ आई बाय ये हो जाएगा के ई एस आई, और यहाँ का ये चूँकि इसका वैल्यू लिए हैं वहाँ से तो के ई एस। ये हम क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि अभी आपको बताएंगे कि एक फॉर्मूला आता है जिसका इस्तेमाल होता है, जैसे कि the fraction F.
किसी Enzyme का क्या फ्रैक्शन है ES complex बनाने में, तो F बराबर होता है concentration of ES by concentration of E, concentration of ES, concentration of EI, concentration of ESI। और इसको हम लोगों ने अभी अभी देखा है कि इसका कंसंट्रेशन कैसे निकाल सकते हैं। और V is equal to होता है V max into F। कभी कहीं इस फार्मूला का इस्तेमाल होता है जहां फ्रैक्शन दिया हो, इसलिए मैंने आपको ये डेरिवेशन बता दिया। अगर आप इसका वैल्यू रखेंगे ये वैल्यू आपके पास आएगा। आप सोच रहे होंगे कि वन कहाँ से आया, ये कैसा वैल्यू है। इसको एक्चुअली सॉल्व किया गया है। जैसे ई एस का वैल्यू हम रखेंगे concentration of E concentration of S by K E S by E का वैल्यू है concentration of E plus concentration of E S का वैल्यू फिर से ही होगा concentration of E concentration of S by K E S plus E I का वैल्यू होगा concentration of E concentration of I by K E I plus concentration of E S I का वैल्यू हम लोगों ने देखा था concentration of E concentration of S concentration of I by K E S I into K E S. अब आप पूरे में अगर ई से डिवाइड कर दें, सब जगह से ई कैंसिल कर दें, अगर ई से डिवाइड कर दें, इसका मतलब ई अगर कैंसिल कर दें सब जगह से, तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ इनहिबिटर का। पहला इनहिबिटर है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर। कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर में क्या होता है, ये सबस्ट्रेट के साथ कम्पीट करता है और ये एक्टिव साइट पर जाके बाइंड हो जाता है, यानी कि ई आई कॉम्प्लेक्स बनाता है। ये आपका Enzyme है, ये सबस्ट्रेट से कम्पीट करना चाहिए, सबस्ट्रेट से बाइंड करना चाहिए था, लेकिन ये Enzyme से भी बाइंड कर सकता है और ये ई आई का फॉर्मेशन करेगा। अगर ई एस का फॉर्मेशन करेगा तभी ये ई पी बना पाएगा। ये है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर। इस केसेस में विदाउट इनहिबिटर का ये स्लोप है और जब इनहिबिटर लगाते हैं तो ये स्लोप ऐसा हो जाता है। इस केसेस में Vmax जो होते हैं वो कोई चेंज नहीं होता, उसमें Vmax same होता है, लेकिन Km जो है वो इंक्रीज कर जाता है। Km increase करने का मतलब है कि ये डायरेक्ट इंटरेक्ट करता है एक्टिव साइट पे। दूसरा है non competitive inhibitor. Non competitive inhibitor का मतलब है कि ये अगर Enzyme है, ये सबस्ट्रेट बनाएगा तो ES बनाएगा। अभी हम लोगों ने इसको देखा है। नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर किसी के साथ भी बाइंड कर सकता है, आइदर तो वो Enzyme के साथ बाइंड कर जाए, आइदर तो वो Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के साथ भी बाइंड कर सकता है। Enzyme इनहिबिटर सबस्ट्रेट के साथ करेगा तो ये ESI भी बनाएगा। इस केसेस में Vmax decrease कर जाते हैं और Km पे कोई चेंज नहीं होता है। Vmax decrease करने का मतलब क्या है, ये अफेक्ट करता है रेट ऑफ रिएक्शन को और ये बाइंड करता है other than substrate active site. ये एक्टिव साइट पे बाइंड नहीं करता है।
ये दूसरे साइड पे बाइंड करता है। अगर ग्राफ देखेंगे नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर का, ये नॉर्मल ग्राफ है। नॉर्मली जो है Enzyme एक्टिविटी ऐसे शो करता है, मैक्सिमम एक्टिविटी यहाँ पे शो करती है। तो Km का वैल्यू चूंकि Vmax half यहाँ पर है, Km इसको यहाँ पे लाएंगे तो यहाँ पे आया, लेकिन जब इनहिबिटर को ऐड करते हैं तो इसका Vmax value यही हो जाता है, तो हाफ Vmax value यहाँ आता है। Km तो सेम ही रह गया, लेकिन Vmax की वैल्यू चेंज हो गई, डिक्रीज हो गई। इसको इस रेसिप्रोकल ग्राफ में भी देख सकते हैं हम लोग। नॉर्मल यहाँ पर है, इनहिबिटर के साथ यहाँ पर है। पहले वन बाय Vmax यहाँ पे था, अब वन बाय Vmax यहाँ पर है। ये वन बाय Vmax का वैल्यू बढ़ा है, मतलब कि अगर वन बाय Vmax का वैल्यू बढ़ जाएगा, इसका मतलब Vmax का वैल्यू एक्चुअली में घट रहा है, क्योंकि डबल रेसिप्रोकल ग्राफ है ये। अगर एक साथ दोनों को देखेंगे तो ये है नॉर्मल Enzyme, ये है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के साथ जिसमें Vmax same होते हैं, Km different होते हैं, और ये नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के साथ जिसमें कि Km same होते हैं और Vmax different होते हैं। ये एक्चुअली याद रखना है, इससे क्वेश्चंस आते हैं। अब है अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिशन में कभी भी Enzyme डायरेक्टली इनहिबिटर से बाइंड नहीं करता, ये पहले Enzyme कॉम्प्लेक्स बनाता है, Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, और उसमें इनहिबिटर बाइंड करता है। ऐसे केसेस में Vmax और Km दोनों ही चेंज हो जाते हैं। ज़्यादातर ये ऐसे केसेस में होते हैं जिसमें दो और दो से अधिक सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट पार्टिसिपेट करते हैं। इसको ग्राफ से समझते हैं। नॉर्मली ये रेड कलर का ये ऐसे होता है Enzyme इनहिबिटर जिसका कि Vmax इतना है, ये Vmax है और ये हाफ Vmax है और Km इसका यहाँ पर आता है। अब अगर इनहिबिटर के साथ देखेंगे, अनकॉम्पिटिटिव इनहिबिटर के साथ, तो ये इस तरह का ग्राफ बनाता है जिसमें से इसका Vmax यहाँ पर आ जाता है, तो हाफ Vmax half यहाँ पर आता है, जिससे कि Km इसका यहाँ आ जाता है, जिससे Vmax भी चेंज हो गया और Km भी चेंज हो गया। एक ओवरव्यू देख लेते हैं। यह है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर जिसमें Vmax same होते हैं, Km change हो जाते हैं। ये है ऑन कॉम्पिटिटिव जिसमें कि दोनों चेंज हो जाते हैं। ये है नॉन कॉम्पिटिटिव जिसमें कि Km same होते हैं और Vmax change हो जाते हैं। Effect of pH on enzyme. हम सब जानते हैं कि हर एक Enzyme का एक ऑप्टिमम pH होता है जिसपे वो काम करे। जैसे पेप्सिन ये दो pH पर काम करता है बेहतर, एमाइलेज है जो सिक्स और एट के बीच में काम करता है, और ये लाइपेज है जो ट्वेल्व pH पर काम करता है। जीरो डिग्री पर क्या इफेक्ट होगा? Effect of temperature on enzyme. अगर लोअर टेम्परेचर रहेगा तो लो काइनेटिक एनर्जी होगा Enzyme और सबस्ट्रेट का, तो इसमें Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनेगा ही नहीं। ऐसे केसेस में Enzyme इनएक्टिवेट हो जाएंगे।
अगर 20 डिग्री तक इंक्रीज करेंगे टेम्परेचर का तो इसका काइनेटिक एनर्जी Enzyme और सबस्ट्रेट का बढ़ेगा, जिससे कि रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करेगा। अगर हम लोग बॉडी टेम्परेचर तक ले जाएंगे 37 डिग्री टेम्परेचर तक, मतलब कि कंटिन्यूसली हम उसको इंक्रीज कर रहे हैं, तो रेट ऑफ Enzyme एक्टिविटी जो होगा वो इंक्रीज करेगा। कब तक इंक्रीज करेगा? एक ऑप्टिमल टेम्परेचर तक वो इंक्रीज करेगा। ऑप्टिमल टेम्परेचर क्या है? एक ऐसा टेम्परेचर जहां की Enzyme बेस्ट वर्क करता है और वहां पर रेट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्मेशन जो होते हैं वो हाई होते हैं। तो ऑप्टिमल टेम्परेचर की अगर बात करेंगे, एक टर्म आता है Q10। Q10 कहते हैं ratio of reaction rate at T plus ten K compare to the that of T K. Generally ये टू टू फोर के बीच में आता है। Q10 को हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे Q10 is equal to R two by R one to the power ten by T two minus T one, जहाँ पे आर जो है वो रेट है और टी जो है वो टेम्परेचर है। बियॉन्ड ऑप्टिमल टेम्परेचर Enzyme की क्या एक्टिविटी होगी? हायर टेम्परेचर पे अगर 60 डिग्री से भी हम लोग ज़्यादा कर देंगे तो जितने वीक बॉन्ड हैं Enzyme के अंदर वो टूट जाएंगे और उसका एक्टिव साइट खत्म हो जाएगा। इससे उसका फंक्शन खत्म हो जाएगा और Enzyme डीनेचर हो जाएंगे। डीनेचर कहने का मतलब है कि उसका थ्री डी स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो जाएगा और उसका फंक्शन लॉस हो जाएगा। आइए अब कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं जो इस बेसिस पर हैं। The reaction velocity V V S substrate concentration S, वो चेक कर रहा है सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन को और रिएक्शन वेलोसिटी को। पहली बार वो 1 माइक्रोग्राम का Enzyme लेता है ऐसे में और सिमिलर एक्सपेरिमेंट को रिपीट करता है और इस बार वो 2 माइक्रोग्राम का ऐसे लेता है। इस केसेस में Enzyme पहले 1 था, सबस्ट्रेट एस था, Enzyme 2 हो गया है और सबस्ट्रेट एस ही है। इस केसेस में जिस तरह से हम लोग Enzyme अगर बढ़ाएंगे Vmax बढ़ जाएंगे और Km का वैल्यू सेम टू सेम रहेगा क्योंकि सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो ये ऑप्शन है Km will remain same but Vmax will increase. Correct option is C. Succinate dehydrogenase convert succinate to fumarate. When the competitive inhibitor malonate is added to the reaction mixture. इस पूरे क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट बात है वो है कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर। कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर जैसे ही याद आया तो हम लोग समझ जाएंगे Km जो है वो इंक्रीज करेगा और Vmax वो सेम ही रहेगा, अभी भी हम लोगों ने पढ़ा है। C option correct.
Next, an enzyme reaction follow the Michaelis-Menten kinetics. What will be the reaction velocity at the substrate concentration Km by 3? Michaelis-Menten kinetic equation से हम जानते हैं कि V is equal to V max into substrate by Km plus substrate concentration. कह रहा है कि सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन जो है वो Km by 3 है, तो जहां जहां सबस्ट्रेट है वहां पर हम लोग Km by 3 रखेंगे तो हमें मिलेगा V max into Km by 3 by Km plus Km by 3। Solve करेंगे तो ये आएगा, सॉल्व करेंगे Km Km को कैंसिल कर दें सब जगह से, तो ये हो गया V max by 3 by 1 plus 1 by 3। 1 plus 1 by 3 is equal to 4 by 3, ऊपर है V max by 3। अब इसको हम लोग अगर इधर ला के सॉल्व करें तो V max by 3 और इसको ऊपर ले जाएंगे तो 3 बाय 4 हो जाएगा, टोटल होगा V max by 4। Option D is correct. The activity of enzyme X 2.3 micromole per minute. Total protein content of this solution is 0.8 mg. Specific activity. हमने इस तरह के क्वेश्चंस Previous Video में बनाए हैं बहुत। Specific activity is equal to होता है enzyme activity by protein concentration. Enzyme activity दिया हुआ है 2.34 बाय कंसंट्रेशन है 0.8। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आपको आएगा 2.925। 2.925 आंसर में 2.925 तो नहीं है, तो इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे टू डिजिट में 2.925 को हम लोग 5 है तो इसको 3 कर सकते हैं, 2.93। Option A is correct. Next question है enzyme inactivation by suicide inhibitor should be. Suicide inhibitor किसको कहते हैं हम लोग? सुसाइड इनहिबिटर कहते हैं जो कि सबस्ट्रेट एनालॉग होते हैं, जो सबस्ट्रेट के बाइंडिंग साइट पर बाइंड करते हैं। आंसर तो यही है, एक्टिव साइट डायरेक्टेड होता है वो, क्योंकि सबस्ट्रेट के साइट पर ही ये इनहिबिटर बाइंड करता है। अगर आप जानना चाहते हैं सुसाइड इनहिबिटर को हम लोग कहते हैं सुसाइड इनएक्टिवेशन भी, मैकेनिज्म बेस्ड इनहिबिटर भी कहते हैं। ये इरिवर्सिबली बाइंड करता है, ये इरिवर्सिबल कॉम्प्लेक्स बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cell free extract prepare from the E coli beta glucosidase को, जिसका एक्टिविटी है 1.5 यूनिट पर एमएल, एक्टिविटी दिया है 1.5 यूनिट पर एमएल।
और प्रोटीन कंसंट्रेशन है 2 mg पर ml। ये हो गया इनिशियल। फाइनली प्यूरिफिकेशन के बाद 75 यूनिट पर ml हो जाता है और कंसंट्रेशन हो जाता है 100 माइक्रोग्राम पर ml। कैलकुलेट करना है फोल्ड प्यूरिफिकेशन। फोल्ड प्यूरिफिकेशन हम लोग जानते हैं ये होता है final specific activity by initial specific activity. Specific activity हम लोग निकालते हैं enzyme activity by protein concentration. तो फाइनल हो गया enzyme activity 75, protein concentration 100 microgram. Initial था 1.5 यूनिट पर ml by 2 mg पर ml concentration. अगर इसको हम लोग फाइनली सॉल्व करेंगे तो ये हो गया 75 बाय 100 माइक्रोग्राम इंटू, अगर इसको हम लोग ऊपर में लिखेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा 2 mg by 1.5 यूनिट। इस mg को हम लोग कन्वर्ट करते हैं माइक्रोग्राम में तो ये हो जाएगा 75 by 100 microgram into 2 into ten to power 3 microgram by 1.5। इसको सॉल्व करेंगे तो ये दशमलव यहाँ से हटाइए, टेन पावर वन हो जाएगा ऊपर, फिफ्टीन फाइव जा, ये अब टोटल हो गया हमारे पास five into two into ten to power four by hundred. Two zero power two cancel, तो हो गया टेन इंटू टेन पावर टू यानी कि thousand. Option D is correct. Next question है enzyme X show its activity on substrate A 375 unit per ml. Same enzyme on, on substrate B 185 unit per ml. Substrate C 75 unit per ml. With respect to A, the percent activity of substrate B and C are respectively. अगर परसेंट हम लोग एक्टिविटी निकालेंगे, activity of B by activity of A into 100, और अगर परसेंटेज एक्टिविटी हम लोग निकालेंगे C का, तो activity of C by activity of A into 100, ये हो जाएगा B का एक्टिविटी है 185 बाय 375 इंटू 100, ये हो जाएगा 75 बाय 375 इंटू 100। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे ये कैंसिल 0.49 यानी कि 49%, और अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ये होता है कैंसिल हो जाएगा 0.2 यानी कि 20%। ये 49 और 20, option C are correct. Thank you so much for watching my video. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमसे जुड़े रहें।